Hello everyone, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो अभी यहाँ पे देखिए, ये सुबह का ही टाइम हो रहा था और हम लोग को अभी फ़िलहाल ना खाना बनाना था। तो सब्ज़ी क्या बनाएंगे क्या बनाएंगे ऐसे फिर मम्मी बोल रहे थे। तो थोड़ा सा ना मतलब कि मतलब कल रात को हम लोग बनाए थे <clears throat> ये बैंगन और सेम जो है वही और आलू मम्मी बनाए थे ना, तो मम्मी नहीं मैं बनाई थी, थोड़ा सा ग्रेवी करके कुकर पे ही बनाई थी रात को, तो वो अच्छा लगा था। तो मम्मी बोली कि उसी को फिर से आज सूखा करके बनाएंगे करके। तो फिर यहाँ पे ना मैं ये जो सेम है वो तोड़ने के लिए आ गई हूँ, क्योंकि सेम कल का थोड़ा सा बस बचा हुआ है जो कि घर पे है। और यहाँ पे ना सेम हो हुआ था, काफ़ी सारा हुआ था, लेकिन जो बड़ा वाला था वही मैं यहाँ पे तोड़ी हूँ और इसी को ले जाऊँगी। और बैंगन वंगन जो भी होगा मैं यहाँ पे ढूंढ लूँगी, जो भी मिलेगा वो सब ले जाऊँगी। तो फाइनली यहाँ पे देखिए इतना ही मुझे मिला है और घर पे भी है, इस पे आलू या कुछ भी और मिला लेंगे तो हो जाएगा चार पांच लोग के लिए, क्योंकि आज ना बुआ और मामा जी दोनों लोग आ रहे हैं, तो उन्हीं के लिए ही खाना बनाने के लिए यहाँ पे हड़बड़ी हम लोग हम लोग हो रहे थे। तो यहाँ पे देखिए पानी, आज हम लोग चावल के लिए पानी बाहर पे ही चढ़ाए हैं, क्योंकि बहुत टाइम से ना हम लोग मामा और मामा जी और मेरी बुआ जो हैं वो आएंगे करके खाना बनाएंगे खाना बनाएंगे, लाइट आएगा तो ऐसे करके बहुत टाइम से वेट किए थे, लेकिन लाइट का नामो निशान नहीं था। सुबह से चला गया था लाइट और फिर बहुत लेट हो गया था, दस दस बज गया था अभी करीब, और मामा और बुआ जो हैं वो पहुँचे नहीं थे। तो इसीलिए ही मम्मी बोले कि ये चूल्हे पे ही बना लेते हैं, लाइट तो नहीं है क्या करेंगे। और वैसे भी उनका ट्रेन जो है सुबह था, तो उनको आने के लिए ना थोड़ा सा आने के लिए सा, जैसे साढ़े दस या ग्यारह बजे के आसपास वो सब आ गए थे। तो जैसे ही आएंगे सुबह ही आए आते हैं ना, कुछ खाते भी नहीं है बुआ, तो इसीलिए मम्मी बोल रहे थे कि भूखे आएंगे तो उनके लिए जल्दी से बना लेते हैं, आके उसी तरह भूखे रहेंगे क्या, ऐसे करके फिर बोले थे मम्मी। और हम लोग चूल्हा जला लिए थे इसीलिए। तो यहाँ पे देखिए चूल्हे पे जो चावल बनाना था वो भी बन चुका था और मम्मी मार निकाल दी हैं। और उसके बाद यहाँ पे सब्जी बनाना है। हम लोग ना इंडक्शन पे बनाते हैं, तो ये जो बर्तन है चावल लगाने वाला और कुकर दाल लगाने के लिए, ये सब इंडक्शन पे हो जाता है। और जो सब्जी वगैरह बनाना होता है रात के लिए एडजस्ट करके तो बना लेते हैं, लेकिन अभी तो लाइट नहीं है, तो इसीलिए हम लोग जो चावल और ये कुकर बनाने वाला जो बर्तन है उस पर ना थोड़ा बहुत जो राख होता है ना, आग का राख होता है, वही थोड़ा बहुत मम्मी दे दी हैं, क्योंकि मांजने में ना जब साफ़ करते हैं काला बर्तन बहुत टाइम लग जाता है तो इसीलिए इस तरह करके फिर हम लोग आज बना रहे हैं। और यहाँ पे देखिए बुआ आ गए थे अभी, फ़िलहाल आ गए थे बुआ तो मम्मी बोल रहे थे थोड़ा सा चाय बना दूँ, ऐसे करके बोले थे तो बुआ बोले कि नहीं चाय नहीं पियेंगे, बस थोड़ा सा पानी थोड़ा सा गुनगुना कर दो गर्म करके तो वही पी लूँगी, ऐसे फिर बोले थे बुआ। तो इसीलिए मम्मी यहाँ पे थोड़ा सा पानी गर्म करने के लिए रख दी हैं, छोटा वाला पतीला जो है उस पर और बुआ अभी बैठे हुए हैं क्योंकि ठंडा पानी नहीं पियेंगे, उनको ना जुकाम है तो इसीलिए वो गर्म पानी मांग रहे थे। और वैसे भी हम लोग गर्म पानी नहीं, गर्म नहीं करते हैं पानी, हम लोग का जो गर्म करने वाला केटल है ना, उसी पे ही हम लोग गर्म करके फिर ये जो थर्मोस है उस पर रख देते हैं। तो थोड़ा सा बहुत टाइम ट्वेंटी फोर आवर्स तक भी भैया पीते हैं तो उनके लिए रह जाता था पानी। और यहाँ पे देखिए मम्मी सब्ज़ी बना रहे हैं और भैया आज नहीं है, नहीं तो पापा गए थे लेने के लिए बुआ और मामा जी को, लेकिन पापा फ़ोन किए थे हम लोग, बुआ और मामा जी आ गए थे तो हम फ़ोन किए थे पापा को, तो फिर पापा बोल रहे थे कि तुम्हारे बुआ और मामा जी अभी तक आए नहीं हैं करके, तो हम बोल दिए थे कि आ गए हैं, क्योंकि पापा लेने के लिए जहाँ पे गए थे ना वहाँ पे नहीं उतरे थे मामा और बुआ, दूसरे वाले पहले वाले स्टेशन पे उतर के ऑटो करके आ गए थे। तो फिर पापा वहाँ पे परेशान हो रहे थे, तो बुआ ही बोली थी कि फ़ोन कर लो जल्दी से करके, क्योंकि पापा एक बार मुझे फ़ोन किए थे तो मैं नहीं आए हैं बोली थी। तो फिर हम फ़ोन करके उनको बता दिए थे कि आ गए हैं करके, तो फिर वो भी आ, कुछ सुबह से कुछ खाए भी नहीं थे, उनका भी काम था, बस घर पे ऐसे कभी कभार जैसे परेशानी होती है ना, वही सब अभी चल रहा है। बस <clears throat> प्रभु के आशीर्वाद से जल्दी से वो परेशानी ख़त्म हो जाए। मेरे घर पे आप लोग यकीन नहीं करेंगे, किसी को नींद तक नहीं आ रहा है, कोई चैन से सो भी नहीं पा रहा है, ऐसे हालत हो गए हैं अभी किसी चीज़ की प्रॉब्लम से ही। तो यहाँ पे देखिए मम्मी जो है अपना सब्जी वो बन चुका है उनका, तो अभी यहाँ पे थोड़ा सा टमाटर ही डाल दिए हैं, मम्मी खुद ही बनाए थे आज। और कोई भी घर पे आता है ना तो मम्मी ही खाना बनाते हैं, बाकी दिन तो मैं बना लेती हूँ, क्योंकि मेरा जो खाना बनाने का टाइम है ना वो बहुत लेट है, बहुत ही, और मम्मी तो पूरा झटपट से बना लेते हैं, तो इसीलिए। और यहाँ पे देखिए बुआ बोल रहे थे कि थोड़ा सा टमाटर की चटनी बना दो, थोड़ा सा तीखा बनाना अच्छा लगेगा मुँह के लिए, ऐसे बोल रहे थे। तो यहाँ पे टमाटर मैं ले आई थी, तो मम्मी उसको ना जो आग चूल्हा जल रहा है ना उसी अंगार पे ही मम्मी डाल दिए थे, टमाटर डाल दिए थे। तो वही टमाटर अच्छे से ना बॉईल हो गया था और पक गया था। तो इसीलिए तो उसको मम्मी निकाल के पानी से साफ़ करके धो ली हैं और उसका छिलका निकाल लिए हैं। और बस यहाँ पे धनिया पत्ता और मिर्च और नमक वगैरह डाल के अभी एक जो कुटने दिख रहा है ना, जिस पे हम लोग लहसुन अदरक वगैरह कूटते हैं, उसी पे ही मम्मी कूट लेंगी। मम्मी अभी फ़िलहाल थोड़ा सा ज़्यादा तीखा वाला कुछ भी नहीं खा रहे हैं तो इसीलिए। और यहाँ पे सब्ज़ी जो है वो भी बन चुका है, कुकर पे ही हम लोग बनाए हैं, जल्दी बनेगा करके। तो यहाँ पे देखिए चटनी जो है मैं वो दिखा रही थी, पूरा ग्रीन ग्रीन और बहुत टेस्टी लगता है अगर टमाटर को आग में जला के अगर चटनी बनाए तो। और अभी यहाँ पे ना मैं बार बार इधर उधर इधर उधर हो रही थी क्योंकि मम्मी ना एक एक चीज़, एक एक चीज़ ना ये लेके आओ, वो लेके आओ, ऐसे करके फिर बोल रहे थे तो इसीलिए ही इधर उधर हो रही थी। और फाइनली यहाँ पे हम लोग बुआ और मामा जी को खाना दे दिए हैं। तो मामा जी जो हैं बाहर बैठे हुए थे क्योंकि बाहर उनका खटिया जो है जब भी आते हैं खटिया बाहर ही रहता है और खाना वगैरह भी बाहर ही खाते हैं। तो यहाँ पे बुआ बैठे थे तो बुआ को हम लोग खाना दे दिए थे और उसके बाद यहाँ पे चूल्हा खाली हो गया था तो हम लोग ना जिस पे चावल बनाए थे वो चावल हम लोग दूसरे बर्तन पे निकाल दिए हैं और ये साफ़ कर ली थी मैं अंदर से ये जो बर्तन को और फिर अभी ना गर्म पानी इस पे चढ़ा दी हूँ क्योंकि नहाने के लिए पानी चाहिए। तो लाइट तो अभी फ़िलहाल आ गया था, लेकिन हम लोग का जो बाथरूम का लाइट है ना वो पता नहीं मम्मी फटाक से ऐसे जल गया और पता नहीं क्या हुआ, लाइट नहीं जल रहा है ऐसे बोल रहे थे। तो इसीलिए मम्मी ये नहाने के लिए मम्मी के लिए यहाँ पे मैं पानी गर्म कर दे रही हूँ और जो लकड़ी है वो थोड़ा बहुत लगा दूँगी ताकि पानी जो है जल्दी से गर्म हो जाए। और मैं बोर का जो पानी है वो कभी कभार चला के नहा लेती हूँ, लेकिन मम्मी जो हैं ठंडा पानी नहीं नहाती हैं, उनको गर्म पानी ही, गुनगुना पानी जो होता है उसी को ही मम्मी नहाती हैं, तो उनके लिए ही यहाँ पे पानी चढ़ा दी हूँ। और बस उस उसके बाद यहाँ पे ये जो सब्ज़ी वगैरह जो भी है मैं ये सारा बर्तन खाली करके यहाँ से ले जाऊँगी और रख दूँगी। और एक बात बोलना चाहूँगी, भैया नहीं है घर पे क्योंकि भैया मेरी दी के ससुराल पे हैं। काम था थोड़ा सा तो जीजू बुलाए थे तो इसीलिए ही गए हुए हैं। तो बस ब्लॉग पे बने रहिए और चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब से लाइक करिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा ऑल पे। काफ़ी टाइम हो गया है मुझे आ, मतलब दुकान बंद करने के लिए इसलिए आई हूँ। और यहाँ पे देखिए लॉक लगा के हम लोग गए थे। हाँ चिड़िया यहाँ पे थी, कहाँ चली गई? उधर एक चिड़िया है फैन के ऊपर, यहाँ पे ये।
दुकान के अंदर घुस के आई है। घुस के नहीं आई थी, दुकान खुला था, ये बस गेट बंद था तो इसीलिए वो पूरा अंदर चली गई है। तो बस दुकान बंद करने के लिए आई हूँ, दुकान बंद कर देती हूँ और फिर जाऊँगी। आज तो लाइट भी नहीं है, पता नहीं कैसे नहाएँगे। और टंकी का जो पानी है वो भी खाली होने वाला है। बुआ के लिए पानी थोड़ा सा गर्म कर दिए थे चूल्हे पे तो नहा लेंगे। अभी देखते हैं क्या करना है। तो अभी हम लोग ना धान पिसवाने के लिए गए थे। मेरा सांस फूल रहा है पूरा। तो धान पिसवाने के लिए गए थे, गाड़ी आया हुआ है और मेरे बाल पे भी उड़ गया है पूरा सारा। तो किस तरह से धान की मड़ाई, धान की मड़ाई नहीं, चावल कर रहे हैं। तो किस तरह से कर रहे हैं वो मैं दिखाऊंगी आप सभी को। जल्दी जल्दी मैं ना स्लीपर भी भूल गई, उसी तरह आ गई हूँ। मैं दिखाऊंगी अभी उधर हो रहा है, आवाज़ करेगा तो इसीलिए फिर मैं vlog शूट भी नहीं कर पाऊँगी। तो चलिए। तो अभी हम लोग यहाँ पे देखिए इस तरह से ना धान पिसवा रहे हैं यहाँ पे। और हम लोग का जो है वो ख़त्म हो गया था, चावल बस लेके जाना था, क्योंकि जब गाड़ी आने वाला है ऐसे करके मम्मी सुने ना तो फिर जल्दी जल्दी हड़बड़ी से हम लोग फिर धान भरने लगे और आके यहाँ पे रखने लगे, क्योंकि जो पहले लेके आता है वही पहले ही यहाँ पे धान जो है वो पीसता है। तो इसीलिए ही मम्मी और मैं दोनों लोग जल्दी जल्दी से लेके आए थे और हड़बड़ी में मैं कुछ शूट भी नहीं कर पाई थी। तो बस चावल जो है वो पिस गया है और यहाँ पे ले लेके लेना था मुझे, तो इसीलिए आई थी। और गांव पे हम लोग ना, मेरे घर के पास मेरे चाचा का घर है, तो उनके पास मेल है जो धान मड़ाई, धान पिसवाते हैं ना, तो उसी तरह मेल है। देखिए इस तरह से सब पिसवा रहे हैं यहाँ पे। तो उनका जो है वो ख़राब शायद हुआ है, तो इस साल ना नहीं पिसवा रहे हैं उनके घर पे, नहीं तो गांव पे सब लोग उन्हीं के घर पे ले जाके धान पिसवाते हैं, चावल करके फिर ले आते हैं। और इनको सब ना जो चावल धान का जो छिलका होता है ना, क्या बोलते हैं मुझे हिंदी में नहीं पता, हम लोग कौड़ा बोलते हैं उसको, तो उसका फ़ायदा इन सभी को होता है। तो इसीलिए ही गाड़ी जो है वो आया हुआ था और जो पहले आ रहा था वो पहले पिसवाएगा, तो इसीलिए मम्मी और मैं हड़बड़ी में बहुत जल्दी जल्दी यहाँ पे दौड़ दौड़ के लेके आए थे, नहीं तो फिर जगह नहीं मिलता है, वेट करना पड़ता है इसीलिए। तो ये रहा, ये अभी मैं लेके आई हूँ और वो जो है मम्मी लेके आए हैं और ये पहले मैं लेके आई थी। और फिर उसके बाद अभी मैं मोबाइल लेके गई हूँ। हड़बड़ी में मैं कुछ भी लेके नहीं जा पाई मोबाइल। पूरा कैसे पूरा सारा उड़ गया है, जो पाउडर होता है ना वही सारा उड़ गया है। और ये है, हम लोग इतना दिन से मेहनत किए थे, चावल जो है अभी बन गया है और हम लोग ला के रख भी दिए हैं। लाइट चली गई।